संसली दल ने यह फैसला किया है कि स्री नरेंदर बोधी को आगामी लोग सभाज चुनाओ के लिए प्राइम मिनिस्ट्रियल कंडिडेट के रूप में पुर्यक्त किया जाए प्राइमेंटी बोड़ अब बीएप मेट तूडे एंडिडेट त्री नरेंदर बोधी विल बी आवर प्राइम मिनिस्ट्रियल कंडिडेट फार दे कमिंग लोग सभाज एलेक्शन भारती जनता पारटी में अनेक वर्शों तक एक कार्यकर्था के रूप में भिन्द भिन्द दाईत्व निभाते हुए परमात्मा ने जितनी शक्ति और समझ दी है उसका उप्योग भारती जनता पारटी के विस्तार और विकास के लिए देश की सेवा के लिए करने का मुझे ही महान पारटी ने हमेशा अवसर दिया है आज भारती जनता पारटी के राष्टी नेत्रुत्वने मुझे से एक सामान्य परिवार से आये हुए छोटे से कस्बे से आये हुए एक कारेकरता को बहुत बड़े कारे के लिए दाई तो दिया है अटल जी अडवानी जी के अथाग परिश्व से वटवरुक्ष बनी हुई इस पारटी के लाखो कारेकरताओं की शुक्कामनाए राष्टिय नेत्रुत्व के आशिर्वात भारतीय जनता पारटी को अवश्य सफलता दिलाएंगे मैं पारटी के चोटे मटे सभी कारेकरताओं का वरिष्ट नेताओं का आदर पुर्वक्ष नम्रता पुर्वक्ष नमन करते हुए आभार व्यक्त करताओं और मैं भारतीय जनता पारटी के कारेकरताओं को भारतीय जनता पारटी के विजय हो उसके लिए परिष्ट्रम करने में कोई कमी नहीं रखूंगा सामान्य मानवी की आशा अकांग्षाओं पर खरा उत्रूं कारेकरताओं की अपेक्षाओं पर खरा उत्रूं उसके लिए मैं भरपूर प्रयास कर रहूंगा मैं आज आप सब के माध्धम से करोडो करोडो देशवासियों से भी आशिरवाद चाहता हूँ कि देश जब संकट की घड़ी से गुजर रहा है तब भारतीय जनता पारटी को आशिरवाद दे करके इस संकट की घड़ी से देश को बाहर निकालने के हमारे प्रयात्नों को ताकत देए सामर्थ देए और मुझे विश्वास है कश्मिर से कन्याकमारी अटक से कटक ब्रादेश भारती जनता पारटी के कमल को ले करके एक नई आशा और रुवंग के साथ एक नई सोच और एक नई उम्मीद के साथ भारतीय जनता पारटी का पूरा समर्थन करेगी मैं मीडिया के मित्रों का भी बहुत आभारी हूँ कि आपने भारतीय जनता पारटी के उजवल भविश्य के विश्य में अनेक बार संभावनाए व्यक्त की है आम मन आदमी में विश्वास पैदा करने में आपकी भी बहुत बड़ी भूमी का रही है 2014 में देश ब्रस्टाचार के खिलाप मेहंगाए के खिलाप सुराज्य के लिए विकास के लिए पूरा समर्थन करेगा इस आँचा के साथ मैं आप सब का बहुत पदाभारी हूँ देश बास्यों का अभारी हूँ पार्टी के सभी महनुभाओं का अभारी हूँ हमारे जो एंडिये के साथ ही हैं उन्होंने भी टेलिफून करके आशिरवाद दिये हैं उन सब का भी मैं रदय से धन्यवाद करता हूँ इस तरह की खबरे देखने के लिए आप हमारी चैनल को लाइक करके सब्सक्राइब कीजिए और नौटिफिकेशन बेल ओन कीजिए धन्यवाद